किसान साथियों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहे हो अपना मनपसंद YouTube channel agriculture expert. लंबे समय से किसान भाइयों की डिमांड थी कि सर तिल की खेती के ऊपर कोई वीडियो बनाइए, तो हमें एक ऐसे फील्ड की तलाश थी जहां पे अच्छी किस्म भी लगी हो, फसल अच्छी खड़ी हो। तो हमारे साथ एक किसान भाई हैं जिनसे हम जानेंगे तिल की खेती लंबे समय से करते आ रहे हैं। तो सबसे पहले सर स्वागत है आपका, अपना एक बार नाम पता बताएं।
जयलाल सनोफ हरिराम, गांव परलीका, तहसील नोहर, जिला हनुमानगढ़।
तिल की खेती आप कितने समय से कर रहे हो?
तिल की खेती लगभग मैं दस बारह साल से करता हूँ।
दस बारह साल हो गए आपको खेती करते हुए।
हाँ।
तो अभी आपने जो ये किस्म लगा रखी है, कौन सी वैरायटी है ये?
यह शक्तिवर्धक है, तीन सौ तैंतीस है।
तीन सौ तैंतीस नंबर।
हाँ।
से जानना चाहूँगा आपने इस तिल की बुआई कब करी थी?
लगभग छठे महीने की बीस तारीख के आसपास करी।
यानी बरसात से आपने बिजाई करी है।
अब बरसात से करी है।
ठीक है जी। तो बर, आपने बिजाई करने के बाद इसमें कितने पानी दे दिया अभी तक?
एक पानी दियो साहब, एक पानी दियो, दस से किलो यूरिया खाद है।
एक ही पानी लगाया है।
जी हाँ, कोई छिटी जगह दिखाई बेंगे तले तले फेंकी पत्ता पर पड़न कौन दी।
ठीक है। तो अब मान लो जो आपकी फसल खड़ी है, इसको देख करके आपका क्या कुछ विचार है, किस हिसाब से फसल लग रही है आप?
फसल बहुत बढ़िया है।
तो आपको तो खड़ी फसल को देख करके किसान एक अनुमान लगाते हैं, जैसे अपने देसी भाषा में बोलते हैं कूतना, तो आपका क्या कुछ अंदाज है कि कितनी उत्पादन दे देगी ये?
ये लगभग पाँच या छः कुंटल का लगभग पक्की देगी, गारंटी सुधा देगी।
पाँच से छः क्विंटल।
हाँ।
तो अपना जो एक बीघा है राजस्थान के अंदर अपने अभी है, पाँच कनाल का एक बीघा है।
हाँ। हाँ।
एकड़ की बात करें तो डेढ़ बीघा होता है एक एकड़ में, अपने एक एकड़ के अंदर।
हाँ।
तो उस हिसाब से यानी आठ क्विंटल तक एक एकड़ की पैदावार है इसकी।
हाँ।
तो अंकल जी बिजाई करने से लेकर अब तक आपने इसमें कोई स्प्रे डाली हो कुछ?
स्प्रे लगभग फंगस की स्प्रे करिए मैं पाँच छः।
पाँच छः स्प्रे निकाल दी फंगस की,
हाँ। फंगस आयो को नहीं हो, बाकी फंगस की स्प्रे करिए मैं मुझको वो खराब नहीं हो सका अचानक।
यानी पीलापन से बचाने के लिए आपने स्प्रे कर रखी है।
हाँ, पहले से ही मैं उनको पाँच छः स्प्रे कर दी।
ठीक है, आपने एडवांस में मतलब ट्रीटमेंट किया इसका।
हाँ, अनुमान से ही करे मैं।
तो जैसा कि आपने देखा, हमने फार्मर से फीडबैक लिया जिनके यहाँ पे ये फसल लगी हुई थी। अब हमारे साथ इनकी जो आस पड़ोस के किसान हैं वो भी हैं, मौके पर मौजूद हैं, इनसे हम पूछेंगे कैसी लगी इनको फसल। तो भाई साहब सबसे पहले अपना परिचय दें।
मेरो नाम संदीप, गांव परलीका। फसल बहुत बढ़िया, आगे मैं भी बीजा फसल।
आपने कितने समय से आप लगातार शुरू से बिजाई हुई तब से लेकर आप यहीं पे इस आस पड़ोस में रहते हो, आपने इस फसल को देखा है अच्छे से, पीछे भी ये खेती करते आए हैं, जो अदर वैरायटी जिन्होंने लगाई उसकी तुलना में आपको कैसी लगी?
यहीं पर यहीं पर अच्छे से बहुत बढ़िया लगी यूं एक गुच्छी है नहीं और मतलब एक या दो ही हुई करा।
हम्म हम्म जी
इंगे चारों पासा मतलब पाँच या छः छः सात के लगभग है।
ठीक है जी। जी आप परलीका से ही हैं।
वहाँ पर लिखा से।
तो ये फसल जो आप देख रहे हैं तिल की, इसमें क्या क्या कुछ रुझान लग रहा है आपको, कितना प्रोडक्शन दे देगी और कैसी वैरायटी है?
बढ़िया है साहब और जो वैरायटी देखा मन वहाँ बहुत बढ़िया है।
गुच्छे की एक जगह छह छह लागड़ी है
आ देखो ये देखो गांठ है
हम्म हम्म।
और और दूसरे अपन एक ही साइड में एक ही लगड़ी है एम गुच्छी है।
यार।
तो पाँच कुंटल छः कुंटल तक।
पाँच से छः क्विंटल उत्पादन दे देगी। इसके अलावा दूसरे किसान भाई हैं उनसे भी हम बात करते हैं।
नाम अशोक कुमार गाँव परलिका आ खेत पड़ोसी।
जी। अच्छा इनके आप खेत पड़ोसी हैं तो आपने इसको शुरू से लेकर एंड तक देखा है क्या कुछ आपको लग रहा है फ़सल कितना उत्पादन दे देगी कैसी वैरायटी है?
हाँ और हाँ देखिए बढ़िया बढ़िया वैरायटी है शक्तिवर्धक की और इन चारों मेर साटी लगे और उत्पादन भी बढ़िया है।
जी। ठीक है।
एस वी टी तीन सौ तैंतीस है।
एक और बुज़ुर्ग अंकल जी हमारे साथ हैं सर आगे आइए थोड़ा। बताएँ एक बार अपना नाम पता बताएँ।
महावीर गाँव परलिका
आइए क्या कुछ लगा आपको इस वैरायटी को देखकर?
वैरायटी बहुत बढ़िया है जी।
आप भी सोच रहे हैं खेती करने की?
हाँ हाँ अगले साल बीजेंगे जी।
ये थे हमारे साथ एक सफल किसान जिन्होंने तिल की खेती से जुड़ी जानकारी हमें दी। इसके अलावा यदि किसी भी किसान भाई के मन में कोई डाउट, शंका या सवाल रह जाता है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। जितना जल्दी हो सके आपको उसका जवाब मिल जाएगा। आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.